गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। बेटा कि जैसा आप लोग जानते हैं कि प्री बोर्ड की डेट शीट आप लोगों की आ चुकी है है ना? पंद्रह तारीख से आप लोग के एग्ज़ाम स्टार्ट है। तो वैसे तो मैंने आपका जो पहली बुक है जान पहचान, उसके तो सारे चैप्टर ऑलमोस्ट कंप्लीट करवा दिए हैं, सबके क्वेश्चन Answers भी आपको दिए हुए हैं, तो आप लोग वहाँ से देख सकते हैं। दूसरी बुक ही आपकी जो चल रही है doorpaas की, इसकी भी पहले के सारे चैप्टर्स आपके अपलोड हैं। आज हम लोग चैप्टर नंबर 17 पढ़ने जा रहे हैं। इसके बाद दो चैप्टर आपके और रहते हैं, 18 और 19, वो भी जल्दी से जल्दी मैं अपलोड कर दूंगी। तो इस तरह से आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा, तो आप लोग पढ़ाई शुरू कर सकते हैं। ठीक है, कोई कन्फ्यूजन है, कोई डाउट है तो आप लोग मुझसे पूछ सकते हैं। चलिए तो हम लोग वीडियो शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले मैं आप लोग को बता दूं, वीडियो का पैटर्न सेम ही रहने वाला है। पहले हम लोग चैप्टर को डिस्कस करेंगे, उसके बाद क्वेश्चन आंसर लिख के देखेंगे ताकि आप लोगों को आसानी हो सके। ठीक है, तो आज हमारे चैप्टर का क्या नाम है? shahed ki makki। शहद तो आप सबने खाया होगा, है ना, जिसे हम लोग इंग्लिश में क्या कहते हैं? हनी कहते हैं, है ना, खाते हैं ना हम लोग, बहुत टेस्टी होता है और मीठा मीठा होता है, है ना। लेकिन कभी सोचा है ये शहद कहाँ से आता है, इसे कौन बनाता है, ठीक है, हम तक ये शहद कैसे पहुँचता है? चलिए तो हम लोग देखते हैं कि ये शहद हमें कहाँ से मिलता है, कैसे हम तक पहुँचता है। ठीक है, तो ये आज हम लोग पढ़ेंगे इस नज़्म के ज़रिए। इस नज़्म को लिखा किसने? इसको लिखा है अल्लामा इकबाल ने, यानी इकबाल साहब की ये नज़्म है। और इसमें हम लोग ये जानेंगे कि शहद कहाँ से आता है, इसको कौन बनाता है। ठीक है, चलिए तो पढ़ना शुरू करते हैं। आप लोग से रिक्वेस्ट है कि भाई आप लोग जल्दी से जल्दी, अब सेवेंटी के हम लोग के सब्सक्राइबर हो चुके हैं, अब आप लोग इसे हंड्रेड के तक पहुंचा दें। ठीक है, चलिए तो शुरू करते हैं। अगर आप लोग सब्सक्राइब कर चुके हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं किया है तो एक बार आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए तो देखिए यहाँ क्या लिखा है, पढ़ते हैं। इस फूल पे बैठती कभी उस फूल पे बैठी, यानी कभी इस फूल पे बैठती है और कभी दूसरे फूल पे जाके बैठ जाती है। बताओ तो क्या ढूंढती है shahed ki makki? ज़रा मुझे बताइए, ये shahed ki makki क्या ढूंढती फिरती है? कभी इस पे बैठेगी, कभी उस पे बैठेगी। अच्छा देखिए, ये आपको शहद का छत्ता दिखाया गया है ना, बरमाखी का जो छत्ता होता है जहाँ पे वो लाके शहद इकट्ठा करती है, है ना, तो ये वो दिखाया है। चलिए आगे चलते हैं। क्यों आती है, क्या काम है गुलजार में उसका, ये बात समझो तो समझे तुम्हें दाना। ठीक है, यानी कि भाई क्यों आती है ये बाग में और क्या काम है इसे गुलजार से? गुलजार किसे कहते हैं? बाग, है ना, गुलशन। क्या काम है इसे गुलजार से, चमन से इसे क्या काम है? ये बात जो समझाओ तो तुम्हें समझे हम दाना, यानी कि ये बात अगर तुम हमें बता दो तो हम समझेंगे तुम बहुत होशियार हो, दाना हो, बहुत अक्लमंद हो, है ना। ये बात ज़रा मुझे समझाओ कि ये क्यों आती है ये बाग में। ठीक है, आगे देखिए क्या कहते हैं।
सब्ज़े से है कुछ काम के मतलब है सबा से, यानी इसे या तो हरियाली से फूल से, है ना, घास से, इनसे कुछ काम है या सबा, सुबह की ठंडी हवा जो होती है ना, उससे कुछ काम है। किससे काम है, क्यों आती है ये? या प्यार है गुलशन के परिंदों की सदा से, यानी कि, यानी गुलशन, यानी बाग बाग में जो परिंदे रहते हैं, चिड़ियाँ रहती हैं, वो ची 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 करती हैं, उनकी सदा, उनकी आवाज़, या उनकी आवाज़ से इसको प्यार है, इसको किस चीज़ से प्यार है, क्यों आती है ये बार बार बाग में, ज़रा मुझे बताओ। ठीक है, आगे क्या कहते हैं, क्यों बाग में आती है ये बताओ तो जाने, क्या लेने कोई आती है, क्या लेने को आती है ये समझाओ तो जाने। मतलब अब आपसे कहते हैं क्यों आती है बाग में, बताओ ज़रा मुझे, है ना, क्या लेने को आती है, यानी कुछ लेने आती है, कुछ देने आती है, क्यों आती है बाग में, मुझे बताओ तो हम तुम्हें जाने। कहते हैं करती नहीं कुछ काम अगर अकल तुम्हारी, हम तुमको बताते हैं सुनो बात हमारी। यानी अब हमने तुमसे इतने सवाल पूछे, अगर तुमको नहीं समझ में आया कि ये मक्खी बाग में क्यों आती है और तुम्हारी अकल काम नहीं कर रही है, तुम नहीं समझ पा रहे हो कि ये मक्खी क्यों आ रही है, चलिए तो हम आपको बताते हैं, आप हमारी बात को समझिए और सुनिए। कहते हैं कहते हैं जिससे शहद वो एक तरह का रस है, आवारा इसी चीज़ की खातिर ये मगस है। यानी कि कहते हैं जिसे आप शहद कहते हो ना, वो एक तरह का रस है, है ना। और ये मगस, मगस किसे कहा जाता है? शहद की मक्खी को। यानी शहद की मक्खी जो आवारा मारी मारी फिर रही है ना इधर से उधर, इसी वजह से फिर रही है। क्यों? क्योंकि ये शहद को क्या कर रही है, तलाश कर रही है कि शायद हमें कहीं शहद मिल जाए और हम इसको ले जाएं अपने साथ। ठीक है, आगे कहते हैं रखा है खुदा ने उसे फूलों में छुपाकर, मक्खी उसे ले जाती है छत्ते में उड़ाकर। कहते हैं कि अल्लाह पाक ने उस रस को कहाँ छुपा के रखा है? फूलों में। आपने साइंस में पढ़ा होगा, नेक्टर बोलते हैं, है ना। तो कहते हैं कि भाई खुदा ताला ने, अल्लाह ताला ने उस रस को कहाँ छुपा के रखा है? उसे छुपाया है फूलों में। और मक्खी क्या करती है? उसे अपने साथ उड़ाकर ले जाती है। हर फूल से ये चूसती फिरती है इसी को, ये काम बड़ा है उसे बेसुध न जानो। यानी कि अब बताइए, वो हर फूल पे बैठती है, फूल से चूसती है और उसके बाद उसे लेके जाती है। तो कहते हैं भाई ये बहुत बड़ा काम है, इसे बेकार ना समझो, बेसुध ना जानो यानी बेकार ना समझो, है ना। ये बहुत बड़ा काम है, हर फूल पे बैठना, फिर चूसना, फिर उसे लेके जाना, छत्ते पर छोड़ के आना, है ना। तो ये बहुत बड़ा काम है, इसे आप बेकार नहीं समझे। मक्खी ये नहीं है कोई नेमत है खुदा की, मिलता ना हमें शहद, ये मक्खी जो ना होती, है ना। कहते हैं ये मक्खी नहीं है, ये अल्लाह ताला की नेमत है। नेमत किसे कहा जाता है? वो तोहफ़ा जो अल्लाह ताला की तरफ से हमें दिया जाए, है ना।
कहते हैं, इसे शहद नहीं समझो, ये क्या है? है ना? अगर हमें सॉरी हमें शहद नहीं मिलता अगर ये मक्खी ना होती, ठीक है? इस शहद को फूलों से उड़ाती है ये मक्खी, खुद खाती है औरों को खिलाती है ये मक्खी, है ना? यानी कि ये जो मक्खी है, ये क्या करती है? इस शहद को यहाँ से लेके जाती है फूलों से और ख़ुद भी खाती है और हमारे लिए भी तैयार करती है कि हम भी उसे खा सकें। इंसान की ये चीज़ ग़िज़ा भी है, दवा भी, यानी कि इंसान की जो ये चीज़ है, यानी शहद, ये दवा भी है और ग़िज़ा भी है। ग़िज़ा मतलब खाना हम लोग जर्नली भी खाते हैं, है ना, कि लाओ शहद खा ले, टेस्टी लगता है। और दवा भी है, दवा कैसे? खांसी हो बच्चे को शहद चटा दो, है ना, या फिर नज़ला ज़ुकाम हो जाता है तो भी बच्चे को शहद खिलाया जाता है, तो बहुत सारे काम में फ़ायदा भी करती है ये, ठीक है। तो कहते हैं क़ुव्वत है अगर इसमें तो है इसमें शिफा भी, यानी इसे खाते हैं तो इसमें शफा भी है, अल्लाह पाक ने इसमें हमें शफा भी रखी है, है ना। रखते हो अगर होश तो इस बात को समझो, तुम shahed ki makki की तरह इल्म को ढूंढो, है ना। अब देखिए पूरी नज़्म थी, बहुत अच्छी नज़्म थी, लेकिन इस नज़्म के लिए जो मेन शेर है वो सिर्फ यही है, है ना। इस शेर को आप तक पहुंचाने के लिए ही ये पूरी नज़्म को कहा गया है। कहते हैं कि ए बच्चों, ए मेरे प्यारे प्यारे से बच्चों, आपको अगर होश है, अगर आपके अंदर थोड़ी सी भी समझ है, होश का मतलब क्या होता है? समझ, है ना। अगर आपके अंदर समझ है तो आप भी अपने अंदर मक्खी जैसी कुव्वत लाओ, shahed ki makki जैसी बनो। जिस तरह से वो शहद को हासिल करने के लिए हर फूल पे, हर पत्ती पे बैठती है कि शायद कहीं से हमें फूल और शहद मिल जाए, इसी तरह से आप भी हर जगह जाओ जहाँ से आपको इल्म मिले, इल्म को ऐसे ही ढूंढो और काबिल बनो, है ना। तो इस शेर के लिए इन्होंने पूरी नज़्म कही है और इस शेर का मतलब यही है कि प्यारे बच्चों, आप लोग इल्म को ढूंढो और काबिल बनो, है ना। तो इस तरह से ये नज़्म किसने लिखी थी? अल्लामा इकबाल ने लिखी थी और ये नज़्म होती है कंप्लीट। उम्मीद करती हूँ आप लोग को समझ में भी आ गई होगी। अगर कोई डाउट है, कोई कन्फ्यूजन है तो आप लोग मुझसे पूछ सकते हैं। इसके बाद देखिए यहाँ मश्क आता है, यानी मायने याद कीजिए। तो देखिए गुलजार, गुलजार का मतलब क्या होता है? फुलवारी, चमन, है ना। यहाँ लिखा है दाना, दाना मतलब अक्लमंद, होशियार, सबा सुबह की ठंडी हवा, गुलशन मतलब बाग, सदा मतलब आवाज़, मगज़ कहते हैं shahed ki makki को, बेसुद यानी बेफ़ायदा, बेकार की चीज़, नेमत कहते हैं अच्छी चीज़ जो अल्लाह पाक की तरफ से हमें गिफ्ट में मिली हो। इसके बाद देखिए यहाँ पे अब आपके सवाल जवाब दिए गए हैं, है ना, मुतरादिफ अल्फाज दिए गए हैं, कुछ मिसरे लिखे हैं, इनको पूरा करना है और अमली काम दिया गया है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हम लोग आंसर शीट पे देखेंगे। और ये देखिए यहाँ पे आपको एक तस्वीर दी गई है प्यारी सी, जिसमें ये देखिए ये आ रही है और ये फूल से शहद को लेके जा रही है, ठीक है। तो आप लोग इसे कर लेंगे। चलिए अब हम लोग Answers देखते हैं और उसके बाद वीडियो को फिनिश करेंगे।
देखिए बच्चों, अभी आपके सामने ना यहाँ पे मैंने पेश किया है कि नज़्म के जो अशार हैं उनकी तशरीह है ना। वैसे तो मैंने आपको सारी चीज़ें पढ़ पढ़ के बता दी हैं, समझा दी है, लेकिन अगर आपको पेपर में तशरीह आती है करने के लिए तो यहाँ एक एक शेर दिया गया है, उसके नीचे उसकी तशरीह दी गई है, तो आप लोग ईज़िली यहाँ से देख सकते हैं, वीडियो को पाउज करके उसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं।
क्योंकि मैं दोबारा इसलिए नहीं पढ़ रही हूँ, आपका टाइम लग जाएगा, है ना। और जब मैंने एक एक चीज़ आपको अच्छे से समझा दी है, ये इसलिए दिखाया कि भाई आप में से बहुत सारे बच्चे हैं जिन्हें लिखने में परेशानी होती है, तो वो यहाँ से देख सकते हैं और अपने Answers को लिख सकते हैं। अगर उनसे कहा जाए कि भाई इसकी तशरीह कीजिए तो आप इसे देख सकते हैं। अदरवाइज़ यहाँ पे आप टू एक्स की स्पीड में इसे बढ़ा दीजिए। मरकज़ी ख़याल, नज़्म का मरकज़ी ख़याल अक्सर पूछ लिया जाता है, तो इसलिए इस, इसे पढ़ लेते हैं एक बार। लिखा है, इस नज़्म के ज़रिए शायर ने ये बताने की कोशिश की है कि मेहनत का फल मीठा होता है। जिस तरह shahed ki makki मेहनत करके फूलों से रस हासिल करती है और फिर शहद बनाती है, इसी तरह हमें भी दिल लगाकर मेहनत करके इल्म हासिल करना चाहिए। चाहे हमें कितनी ही परेशानियों का सामना करना पड़े, इल्म के बगैर इंसान कामयाब ज़िंदगी नहीं गुजार सकता। ठीक है, तो हम, मैंने आपको पहले ही बता दिया, यहाँ पे सारी बात किससे है, इल्म से है कि भाई आपको इल्म हासिल करना है, है ना, हर हाल में। ठीक है, अब यहाँ आपके सवाल जवाब अगर हम लोग शुरू करें तो पहला सवाल लिखा है, shahed ki makki बाग में क्यों आती है? तो सर इसका जवाब क्या हो जाएगा, shahed ki makki बाग में फूलों का रस लेने आती है। अगला सवाल क्या है, shahed ki makki शहद किस तरह बनाती है? तो अब आप इसका जवाब लिखेंगे, shahed ki makki फूलों का रस चूस कर अपने छत्ते में ले जाती है, वहाँ फूलों के रस को शहद में तब्दील कर देती है। ठीक है, आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ आपको दिया गया है, शायर ने shahed ki makki को आवारा क्यों कहा है? तो इसका जवाब होगा, शायर ने shahed ki makki को आवारा इसलिए कहा है क्योंकि वो फूलों की तलाश में मुसलसल इधर उधर उड़ती फिरती है, है ना, इसीलिए आवारा उसे कहा है। ठीक है, आगे चलते हैं। अगला सवाल लिखा है, shahed ki makki लोगों को क्या पैगाम देती है? तो जवाब है, shahed ki makki लोगों को मेहनत करके मीठा फल हासिल करने का पैगाम देती है कि यानी आप भी हमारी तरह मेहनत कीजिए और उसके बाद मीठा फल आपको भी मिलेगा। आखिरी सवाल दिया है कि आखिरी मिसरे में शायर ने क्या कहा है? तो आपको पता है आखिरी मिसरे में शायर ने कहा है कि तुम भी shahed ki makki की तरह मेहनत करके इल्म हासिल करो। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। अब देखिए यहाँ मुतरादिफ अल्फाज दिए गए हैं, तो आपको क्या करना है, एक जैसे मुतरादिफ का मतलब होता है जिनके मीनिंग सेम हो, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, सिनोनिम्स बोलते हैं, है ना। फूल गुल, ठीक है, मगस shahed ki makki, गुलजार माने चमन, दाना माने अक्लमंद। तो ये सब क्या है, इसके मुतरादिफ है, यानी लफ्ज़ दो हैं लेकिन उनके मीनिंग एक है। आगे आ जाइए, नीचे दिए हुए मिसरों को पूरा कीजिए। अब आपको यहाँ नीचे मिसरे दिए गए हैं, इन्हें पूरा करना है। पहला मिसरा क्या दिया गया है, सब्जे से है कुछ काम के, फिर आपको लिखना है मतलब है सबा से, रखा है खुदा ने उसे फूलों में छुपाकर।
कहते हैं जिसे शहद वो एक तरह का रस है। ठीक है तो इधर के मिसरे आपको दिए गए हैं, इधर के आपको खुद से लिखना है। तुम shahed ki makki की तरह इल्म को ढूंढो। ठीक है तो इस तरह से ये चैप्टर आपका कंप्लीट होता है। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट नेक्स्ट चैप्टर के साथ। तब तक के लिए अच्छे से मेहनत करें, पढ़ाई करें, एग्जाम सर पे हैं। ओके, चलिए, thank you for watching.